हे गाइस, स्वागत है आपका अपने चैनल Smart Support Rajat पर। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बेसिकली मैं दो टॉपिक को कवर करने वाला हूं। पहले जो टॉपिक होगा वो external traffic source क्या होता है और external traffic source kaise kaam karta hai, और दूसरी जो टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं वो है enternal traffic source क्या होता है और enternal traffic source kaise kaam karta hai। और साथ ही मैं ये भी बताने वाला हूं कि external traffic source कितने हद तक आप अपने चैनल पर कर सकते हो जिससे आपके चैनल मोनेटाइज होने में कहीं दिक्कत नहीं आएगा। तो इस वीडियो को पहले से लेकर लास्ट तक जरूर देखना ताकि जो भी मैं इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से आपको शेयर करने वाला हूं वो आपको मिल पाए। तो इस वीडियो में बेसिकली external traffic source क्या होता है, kaise kaam karta hai और enternal traffic source क्या होता है और kaise kaam karta hai, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पहले से लेकर लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको जो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं उसकी नॉलेज आपको मिल पाए। तो वीडियो को पहले से लेकर जरूर लास्ट तक देख लेना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे enternal traffic source क्या होता है। Enternal traffic source YouTube के रूल्स और गाइडलाइंस के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में। Enternal traffic source वो होता है जो यूट्यूब ने खुद अपने यूट्यूब के एप्लीकेशन के थ्रू या यूट्यूब के वेबसाइट के थ्रू आप वीडियो देख रहे हो और उसी वीडियो में जो भी आपको वॉच टाइम मिली है उसी को कहा जाता है enternal traffic source. एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा दूं ताकि और क्लैरिफाई हो जाए, आपकी कोई भी डाउट ना रहे। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यूट्यूब के एप्लीकेशन में गया और वहां पर सर्च बार में मैंने टाइप किया how to make money online, और वहां से जब जब मैं टाइप करने के बाद मुझे ढेर सारी वीडियो मिल जाएगी जहां से मैंने कोई भी वीडियो को मैंने क्लिक कर लिया रैंडमली और उसी वीडियो को मैंने देख लिया। उसी वीडियो के अंदर आई कार्ड लगा हुआ था, उसी आई कार्ड में मैंने क्लिक किया और उसी आई कार्ड के थ्रू मैंने और एक वीडियो को मैंने डाइवर्ट होके गया और उसी वीडियो मैंने देखा है। उसी वीडियो को मैंने लास्ट तक देखा है। वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद वहां पर एंड स्क्रीन लगा हुआ था और उसी भी एंड स्क्रीन के थ्रू मैंने और एक वीडियो को मैंने जंप किया, उसी वीडियो को भी मैंने लास्ट तक देखा। जितने भी मैंने वीडियो देखा है, जितने भी मैंने अपने एंड स्क्रीन के थ्रू हो या फिर आई कार्ड के थ्रू हो, वो वाला जितने भी वीडियो मैंने देखा है सभी का सभी enternal traffic source से आया है, क्योंकि यूट्यूब से ही मैंने ये सभी वीडियो देखा। यूट्यूब के जो फ्यूचर है, जो आई कार्ड की फीचर है या फिर एंड स्क्रीन की जो फीचर है वो यूट्यूब खुद ने बनाया है। तो ये जो फीचर्स के मदद से आप किसी भी वीडियो तक पहुंचते हो तो ये सभी को यूट्यूब ने काउंट करता है enternal traffic source. अब तो आप समझ गए होंगे कि enternal traffic source क्या होता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि external traffic source किसे कहा जाता है। External traffic source यानी कि यूट्यूब से शेयर किए हुए लिंक से जितने भी प्लेटफॉर्म पर आप शेयर कर रहे हो, फॉर एग्जांपल आपने शेयर किया इंस्टाग्राम पर, फॉर एग्जांपल आपने शेयर किया फेसबुक पर, या फिर आप ट्विटर पर आप शेयर किया है, इस या फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पर यदि आप यूट्यूब के से शेयर बटन से आप शेयर करके दूसरे लोगों तक पहुंच रहे हो, दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हो प्रमोट करा के, तो यहाँ पर यूट्यूब क्या करता है, ये जो वीडियो जितने भी वीडियोस की वॉच टाइम मिलेगी वो सभी का सभी external traffic source से ले लेता है। और एक बात आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यूट्यूब के वीडियो के अंदर जो शेयर बटन है वहाँ इसलिए यूट्यूब दिया है कि यूट्यूब के प्लेटफॉर्म को दूसरों तक पहुँचाने के लिए, रीच कराने के लिए, प्रमोट कराने के लिए ये बेसिकली यूट्यूब ने शेयर बटन दिया है। और उसके साथ साथ इस शेयर बटन से आप दूसरे प्लेटफॉर्म में पहुंचा सकते हैं अपने वीडियो को वो आपके लिए इसलिए रखा गया है। हालांकि यूट्यूब हर समय चाहता है अपने यूट्यूब की जो प्लेटफॉर्म है वो प्रमोट हो जाए किसी भी तरह से, और इसीलिए जब आप अपने वीडियो को शेयर लिंक में जाके आप लिंक सेंड करते हो किसी भी प्लेटफॉर्म पर, तो वो सभी वॉच टाइम काउंट होता है external traffic source. अब मैं बात करने वाला हूं कि external traffic source कितने हद तक आप कर सकते हो अपने चैनल पर, जिससे आपके चैनल मोनेटाइज हो जाए, यूट्यूब की तरफ से भी कोई प्रॉब्लम ना आए और आपके चैनल से मोनेटाइज होके आप अच्छे खासे पैसे कमाएं। तो उसके लिए कोई ऐसे यूट्यूब की तरफ से रूल्स रेगुलेशन या टर्म एंड कंडीशन नहीं लिखा हुआ है कहीं पर भी। एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं, यदि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप इस्तेमाल कर रहे हो external traffic source से अपने वीडियो को व्यूज़ ला रहे हो, तो हो सकता है आपके चैनल मोनेटाइज ना हो। तो इसी के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, एटलीस्ट आपके चैनल, पूरे चैनल की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, पूरे चैनल पर 30% से कम एक्सटर्नल सोर्स आपको होना है और जितने भी सभी enternal traffic source ही होना है 70% जो भी आपके चैनल के वॉच टाइम होगा वो सभी के सभी इंटरनल वॉच टाइम होना चाहिए, ताकि यूट्यूब को कोई प्रॉब्लम ना आए और आपके चैनल मोनेटाइज हो जाए। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा देना और इस वीडियो को जरूर अपने फ्रेंड के पास शेयर करें ताकि उसको भी इसकी नॉलेज मिल पाए। सो फिर मिलेंगे ऐसे ही हेल्पफुल और मज़ेदार वीडियो के साथ। गुड।